अगर आप हैं facial hair से परेशान तो परमानेंट सोल्यूशन के लिए वीडियो में लास्ट तक ज़रूर बने रहिए पूरी जानकारी के लिए। तो मैं बबीता एक बार फिर से स्वागत करती हूँ आपका छोटी si Rasoi में। मैं जो आज आपको बताने वाली हूँ वो एक परमानेंट सोल्यूशन है, लेकिन आपको वीडियो को लास्ट तक ध्यान से ज़रूर देखना पड़ेगा। तो मैं एक कटोरी में ले रही हूँ वाइट विनेगर जो हम सभी के घरों में होता है, लगभग दो चम्मच, और इसमें मैं ऐड कर रही हूँ नमक आधा चम्मच। फ्रेंड्स, वाइट विनेगर और नमक हमारे facial hair की रीग्रोथ को कम करते हैं। अब थोड़ी सी चुटकी भर मैं यहाँ पर हल्दी ले रही हूँ और एक चम्मच मैं यहाँ पर मैदा ले रही हूँ। आप गेहूं का आटा भी ले सकते हैं और इनको अच्छे से मिक्स कर लूँगी। अगर आप वाइट विनेगर के साथ कंफर्टेबल नहीं हैं तो आप इसमें नींबू का जूस भी ले सकते हैं। अगर आप इसको सही तरीके से इस्तेमाल करोगे तो आप एक टाइम के बाद आप देखोगे कि आपके facial hair की प्रॉब्लम बहुत हद तक कम हो गई है।
और ये मैं आपको ऐसे ही नहीं बोल रही हूँ, ये मैंने खुद पे एक्सपेरिमेंट किया और मुझे इससे रिज़ल्ट भी मिला। मेरे हाथों और पैरों पर इवन अंडर आर्म में भी बहुत ज़्यादा ग्रोथ थी, बहुत मोटे और काले बाल आते थे, जहाँ मुझे हर महीने वैक्स करानी पड़ती थी। अब मैं साल में सिर्फ दो से तीन बार ही वैक्स कराती हूँ।
आप जब अपने फेस पर इसे लगा रहे हो तो फेस को अच्छे से वॉश कर लेना है, बिल्कुल भी मॉइस्चराइज आपकी स्किन नहीं होनी चाहिए। इसको लगाने के बाद आपको इसे सूखने देना है और बालों की अपोजिट डायरेक्शन में आपको रगड़ते हुए इसे निकाल देना है। कोई भी रॉकेट साइंस नहीं है। जब इससे आपके बाल रगड़े जाएंगे तो आपके छोटे-छोटे बाल जो है टूट जाएंगे। उस जगह से आपके facial hair कम होने लगेंगे, क्योंकि इसमें हमने वाइट विनेगर डाला है तो ये रीग्रोथ को कम करेगा। खट्टी चीज़ें हमेशा बालों की ग्रोथ को रोकती हैं।
अगर आपको बहुत ज़्यादा मोटे बाल नहीं आते हैं फेस पर और अपने हाथों पैरों पर, तो आप सिर्फ यही रेमेडी यूज़ कीजिए, आपको वैक्स कराने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। अगर आप इसको रेगुलर करते हैं तो आपको ये डेली करना पड़ेगा वन वीक तक, और उसके बाद आप वीक में एक बार कीजिए और फिर पंद्रह दिन में और फिर एक महीने में, और धीरे-धीरे इस तरह से आपको इस प्रॉब्लम से निजात मिल जाएगी।
आप
देख सकते हैं कि जहां मैंने ये लगाया था बाल निकल चुके हैं। अब इसमें भी मैं दिखाने की कोशिश करूंगी जो बाल फंसे हुए हैं, अगर आप देख पाते हैं तो। अगर आपको बहुत ही पतले बाल आते हैं तो आप इस रेमेडी के साथ जा सकते हैं, लेकिन आपको अगर मोटे और टाइट बाल आते हैं तो आप पहले वैक्स कराइए, अपने बालों को रिमूव कराइए और उसके बाद आप वाइट विनेगर में थोड़ा सा नमक मिलाकर उस पोर्शन पर लगा लीजिए जहां से आपने बालों को निकाला है। लेकिन एक पैच टेस्ट ज़रूर करें। हल्की सी ईचिंग होना ये नॉर्मल है, लेकिन उसके बाद अगर आपको रैशेज़ वगैरह आते हैं तो आप इसको ना करें और आप नींबू के साथ इस रेमेडी को कर सकते हैं। तो अपना बहुत ध्यान रखिए और चैनल पर पहली बार हो तो सब्सक्राइब करना मत भूलना, वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और बेल आइकन प्रेस ज़रूर करना।